हेलो दोस्तों आज हम आ गए हैं TBS के सोरूम यह जो की मेरे नजदीकी में एक सब्स डीलर सीफ है वहाँ पर हम आ चुके हैं तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले TBS की NTORC RACE XP 125 के बारे में जो की NTORC का यह नया मोडल लॉंच किया गया है TBS के तरब से काफी कमाल का feature आपको इस skoooter में देखने को मिलता है जो की अभी तक 125cc के skoooter में आपको देखने को नहीं मिलेगा इस वीडियो में आपको इसके बारे में सारा डिटेल्स बताऊंगा क्या कुछ नया चैन्स देखने को मिल रहा क्या कुछ इसा आपको इसमें फीचर देखने को मिलता है और इसका एक सोरूम प्राइज कितना है और ओन रर्थ तक ये कितने तक जा सकती है और जो भी मेरे लोकल में अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं जो भी उखड़ा के आज-पास इलाके से देख रहे हैं आपके लिए बेनिफिट वाला वीडियो होने वाला है तो आप लोग वीडियो को एंड तक देखेगा बेनिफिट ये है कि जो भी मेरे लोकल सस्क्राइबर है अगर आप मेरे वीडियो के थ्रू आते हैं और सोरूम में मेरे चैनल का नाम मेंसन करते हैं कि आप इनका वीडियो देख क्या है तो आपको यहाँ पे इस स्कूटर पे डिसकाउंट भी देखने को मिल जाता है हाला कि आगे भी इसका कंपेर वीडियो हम बनाने वाले है कि TBS Enter का Old Model versus TBS Enter का X-XP में क्या कुछ नया फर्क देखने को मिलने वाला है बट वो वीडियो आपको यह जो ओवर्कराउंट वीडियो है उसके बात देखने को मिलेगा तो सबसे पहले हम इसके बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर आप जैसा की देख सकते हैं सबसे पहले हम इसके की से स्टार्ट करते हैं तो काफी लंबा की आपको इसमें देखने को मिलता है जैसा की एक कार में आपको की देखने को मिलता है जैसा की आप अभी यहाँ पर देख सकते हैं TBS आपको इस साइट में लिखा हुआ देखने को मिल जायेगा और अगर आप key को इस साइट करें तो यहाँ पे आपको TBS का घोड़ा देखने को मिल जाता है इसका जो side ने घोड़ा का, वो देखने को मिल जाता है तो key काफी लंबा है, key से हमने start कर लिया है दोख की आपको देखने को मिलेगा तो अब चलिए सबसे पहले हम इसके वर्क राउंड करते हैं तो अब चलिए स्टार्ट करते हम इसके फ्रंट से तो फ्रंट में जो आपको वाइजर है आपको वो same देखने को मिलेगा ब्लेक कलर का है यहाँ पर आपको जो TBS का Smart X Connect है वो यहाँ पर लिखावा देखने को मिल जाता है यह स्कूटर फोल से कनेक्ट होता है आपको इसमें Bluetooth भी मिलता है यहां पर आपको जो TBS का sticker होता है इंडिया का जो flag type का है उस type का आपको यहां पर TBS sticker देती है अपने हर scooter अपने हर bike में यह TBS के तरफ से देखने को मिल जाता है और यहां पर आप देखे तो आपको indicator देखने को मिल रहा है indicator में आपको yellow color का bulb दिया गया है यह LED में नहीं है यह आपको Hello Jean Bulb में देखने को मिलता है आप यहाँ पर देखे तो आप लोगो TBS लेखा हुआ देखने को मिल जागा जो की 3D में यहाँ पर आपको नमबर प्लेट के लिए हो गया और यहाँ पर भी जो वाइजर है यह आपको ब्लेक कलर में देखने को मिलता है और फ्रंट में आए तो फ्रंट में आपको यह दो DRL देखने को मिल जाते है जो की एक मस्कुलर लुक देते है इसके हेडलाइट को और यहाँ पर आपको LED हेडलाइट देखने को मिल जाता है अपको यहां पर, सब में आपको LED का देखने को मिल जाएगा, LED यहां पर use किया गया है और यहां पर deep में झाले तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको LED Tech लिखा हुआ देखने को मिल जाता है, LED Technology तो यह चीज़े काफी बारिकी है जो कि मैं आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूँ यह आप मेंसर नहीं कर पाएंगे बट फिर भी एक है कि आपको इसमें पता जा जाता है कि LED देखने को मिल रहा है और यहां पर आप देखे तो यहां भी इसके लुक को मस्कुलर लुक द देखने को मिलता है और वहीं चले तो यहां पर यह जो है यह आपका फाइबर में देखने को मिलता है matte black में यहाप दिया गया है और इस side और इस side दोनों में आपको gray color देखने को मिलेगा हलका सा यहाँ पर design में change देख सकते हैं यह थोड़ा सा अंदर की तरफ है जो इसके look को थोड़ा सा और उभारता है तो यह आपको front में यहाँ से देखने को मिलेगा और यहाँ पर भी आपको एक wings type का देखने को मिलेगा जो कि आप बोल सकते fighter jet में या जो महांगे helmet होते हैं air pass के लिए aerodynamic जो होता है वो इस तरह का आपको एक look देता है feeling देता है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है यह हो गया ये हो गया यह हो गया तो यह सारे चीज ऐसा आपको देखने में लगता है तो फूड़ा सा मैं दूर से देखा बहुत आप देख सकते हैं और यहाँ पर RTFI Race Tune का sticker देखने को मिल जाता है और थोड़ा सा दूर आपाए तो यहाँ पर आपको graphics में change देखने को मिलेगा जो की old वाले model से यहाँ से थोड़ा से different है आपको 125 यहाँ पर लिखा हुआ देखने को मिल जागा साथी Race XP model है तो यहाँ पर आपको Race XP का graphics देखने को मिल जाता है यह आपको gray color में मिलेगा और यह आपको black और red में combination करके दिया गया है और यहाँ पर आपको white में मिलेगा बाकी यह जो side में है यह आपका black color में देखने को मिलता है और वही front में और चीजे की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें आपको 220 mm का disc-break देखने को मिलता है और tire size की बात करें तो इसमें आपको TBS का tire देखने को मिलता है जो कि tubeless tire है टार साइज आप यहाँ देख सकते हैं 100 by 802 section का आपको tubeless tire देखने को मिल जाता है और वहीं आपको वील में भी चेंज देखने को मिलेगा, आपको रेट कलर का वील देखने को मिलेगा, जो की एक रेस का फिलिंग देता है, टीवियस के अगर आप अफिसिल एटसाइट वह जाएं तो इसको रेस के नाम से बुलाया जा रहा है, और यहाँ पे भी एक आपको चोटा सा जो बारिकी चीज़े वह दिखाता हूँ, आप यहाँ इसके वील को देखें, तो जो इस वील के बीच में यह जो प्लेट होते हैं, यह आपको साइड में देखने को मिलेगा, किसी और आप बाइक के स्कूटर में देखें, तो बीच में देखने को मिलता है, हाप इसके बीच में यह चीजे रहेगा बट इस साइड में आपको यहां से यहां खाली दिखेगा और यह पूरे उस साइड में कर दिया गया है जो कि इस साइड में आपको डिस ब्रेक है और यहां पर आप देख सकते हैं यह पूरा यहां से लेके यहां तक खाली है इसको साइड में धिया गया हाला कि इसको इस Smells bend किया गया है जैसे कि आप यह लेख सकते हैं यह उस सट गया है उसके बाद यह बीच में ही आके मिल रहा है बट इसके डिजाइन जो है यहाँपे थोड़ा से different आपको देखने को मिलेगा इस साइट से आपको दिखाता हूँ इस साइट से आप देखे तो इस साइट से ये चीजे सामने हैं ये चीजे यहाँ पर सामने हैं यहाँ पर bend करके ये चीजे को यहाँ पर सामने देखने को मिल जाता है जोकि उच साइट से थोड़ा संदर है, इस साइट से उबरा हुआ है, तो ये चीजे आप देख सकते हैं, और आपको suspension इसमें telescopic suspension देखने को मिलेगा, देख सकते हैं, यह पर आपको telescopic suspension देखने को मिलता है, तो ये कुछ front से ऐसा कुछ look निकल के आपका आता है, और जो mirror है, rear एक बड़ चावी on करके इसके जो indicator है, वो दिखाता हूँ, और जो light है वो भी दिखाता हूँ, तो एक बड़ चावी को मैं on करता हूँ, और चावी on करते ही, जो DRL है, वो जल जाते हैं, तो ये DRL आपका run हो रहा है, जब भी आप चावी को लगाएंगे, चावी on करेंगे क्यों करेंगे, आपका ये DRL on होता हूँ दिख जाएगा, और एक चीज़ से में बता दूए, इसमें जो है hazard light भी आपको देखने को मिलता है, जो चारो indicator है, front के दो और back के दो, वो चारो एक साथ blink करेंगे, तो वो चीज़े भी आपको दिखाता हूँ, ये hazard light का switch हो जाता ह ये, देखें, hazard light on करने पे, इस तरीक से ये चीज़ आपको देखने को मिलता है, front में भी ऐसा देखने को मिलता है, और back में भी आपको ऐसा ही कुछ देखने को मिलता है, देख सकते हैं, इस side भी ये, back side भी ये blink कर रहा है, इसमें hazard light भी देखने को मिल जाता है, और एक precon 1992, इसके जो light है जब आप की on करेंगे तो सिफ DRL on होगा कोई भी light यहां पर on नहीं होगा तो आपको बाइक start करना होगा तभी इसका जो light है वो start होगा वो चालो होगा तो की को on करने के बाद ये ब्रेक दवाने बाइक बाइक start हो जाती है और start होते हैं को कुछ इस तरीके से लोक इसका निकल के सामने आता है यह आपका low beam के लिए भी जल रहा है तो low beam जो है वो उपर वाला light आपका low beam जाएगा जो की जमीन के नीचे तक देखने में लगता है तो on होने के बाद ये कुछ इस तरीके से इसका light निकल के आ रहा है और अब ही हम करते हैं इसके high beam को on high beam को on करने पर देखें वहाँ पर थोड़ा सा light जा रहा है जब कि यह दिन है तो यह high beam हो गया high beam के बाद अब इसके look को देखें तो high beam होने पर इस तरीके से इसका loop निकल रहा है चलिए back side चलें तो यहां पर आप देख सकते हैं इस टोपर ब्रेक हो जाता है उसके बाद जो mirror है इस तरीके से देखने हम लगता है तो वहाई left side में आप देखे तो left side में आपको high beam low beam और pass का यहीं पर आपको switch देखने को मिल करेंगे तो यह indicator बंद जाता है यहां पर आपको horn है horn देखने को मिलेगा इस side में आप आते हैं तो इस side में आपको engine quill switch मिल जाता है on off का यहां पर hazard light का switch मिल जाता है और यह आपका riding mode का हो जाता है यहां से आप riding mode street mode और जो race mode है यहां से आप on कर सकते हैं उसके बाद console में चले तो आपको fully digital instrument console देखने को मिल जाता है यहाँ पर देखे तो यहाँ पर mode और set का button दिया गया है यहाँ पर आपको eco और power देखने को मिलता है तो अभी एक बर करते हैं इसके यहाँ पर चाबी है तो यहाँ पर चाबी को on करते है ओन करने पर उच इस तरीके से आता है जो कि auto mode में आप देखे तो यहाँ पर आपका यह कितना kilometer run हुआ है यह 100 होगा यहाँ पर आपका time दिखा एक अभी लगा राएगा 플रेंटश चाबी कि इसमें इका लिया है कि अंपर इनचन का hit दिखाएगा После आपकी ऊद्रिखा यहाँ और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर पैटरोल का दिखाएगा यह neither की ओन है तब भी आपका पेट्रोल इसमें थोड़ा बहुत खपत हो रहा है तो यह चीज़ें आपके देखने को मिलती है और जैसे लाइट का है अगर आप इंडिकेटर का स्विच ओन करते हैं तो इस साइट का इधर दिखाएगा लेफ्ट साइट का लेफ्ट में जब बन हो जाता है यह आपका है, जो कि होड़न काफी तगड़ा है तो ऑन करने पर इस तरीके से और वहां पर देख़्ेय तो पास का आपको इसी में से देखने को मिल जाता है यह पास का हो जाता है इको मोड में देख सकते हैं अभी ग्रीन जल रहा है जब यहांप यहलो जलेगा तो समझज़ेगे कि आपको रेट्स मोड में मतलब ज्यादा खर्पत हो रहा है जब 45 कूपर जाएगा तो इसमें आपको फ्यूल ज्यादा लगेगा यहलो कलर कर यह जलने लगता है और वहीं अब देखे तो एक्सिलेटर में यहां पर कोई भी फील नहीं हो रहा है और यहां पर हैजार लाइट में दोनों यहां पर ब्लिंक करेगा उसके बाद साथ ही यहां पर देखे तो राइडिंग मोड है अगर मैं यह स्विच तो दवाता हूँ तो यहां पर देख सकते हैं मैं यहां पर राइडिंग मोड दवा रहा हूँ स्ट्रीट मोड रेस मोड यहां पर आपको दोर मोड देखने को मिल जाता है रेस मोड में आपको जो स्कूटर है वो ज्यादा स्पीड आएगा ज्यादा आपको पावर देखने को मिलेगा इस्ट् वहीरेसमो्स जब आप करेंगे तो यहांप अपर यहां पर लेप वगरा दिखा ने लगता है मोड़ दबाएंगे तो यहांपर देखा अगर राइडिंग उत्राल अपर Якभी यहां पर स savage और राइडिंग इस्टार्ट बीटत लेप्ड तो यह सारा चीज यहां वोइस कमाड़ भी मिलता है वोइस कमाड़ आपको सब कुछ यहाँ पे सो होगा वोइस कमाड़ मिलेगा 1520 आप वोइस कमाड़ इसमे यूज कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको एक TVS का जो आप आता है वो आपको डाउनलोड करना होगा उसमें जो स्कूटर का 66 नमबर है वो चीज़े आपको इसमें इन्पुट करना होता है 66 नमबर आपको सीड के नीचे यहाँ पर देखने को मिल जाएगा जो कि मैं आगे दिखाने हो लो तो वो चीज़े नमबर डाल के जो भी बाइक पर्चेस कर रहे हैं वो अपने फोन में रेजिटर करेंगे उसके बाद उनके फोन से यह ब्लुटूथ कनेक्स हो जाएगा उसके लिए जब एप ओन करेंगे वहाँ पर ब्लुटूथ कनेक्ट का सारा फर्मिशन मांगता हूँ वहाँ से आप ओन कर सकते हैं और आटोमेटिक यहाँ पर आपको ब्लुटूथ कनेक्ट हो जाएगा जब भी आप कुछ भी बोलेंगे यहाँ पर सो होगा जो कि आप यह चोटा सा क्लिप देख सकते हैं और दूसरे के मुबाइल से इसको रिकोर्ड किया था दोस्तों देख सकते हैं इसमें आपको ब्लुटूथ कनेक्टिविटी का भी ऑप्सन मिल जाता है और वोइस कमांड का भी ऑप्सन मिलता है साथ ही इसमें जिपियस भी दिया गया है तो इसको कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको टीविएस का एक एप डाउनलोड करना पड़ता है tvs connect बोलके यह आपको download करना होगा play store से आप इसको download कर सकते है इसके बाद आपका यह Bluetooth चालो हो जाता है और इस तरह के से कुछ interface आपको देखने को मिलता है और यहाँ पे आपको इस तरह के सा है आप जब यह app को download करेंगे कुछ permission इसमें मांगा जाता है उसके बाद आपके phone मे Bluetooth automatic on हो जाता है और यहाँ पे आपको कुछ connect जोबत नहीं है आपको key लगाना है scooter में engine kill switch को on रखना है और यह Bluetooth से connect हो जाती है तो connect होने के बाद इसमें आप 15 से 20 voice command को डाल सकते हैं जैसा है कि देख सकते हैं इस app में आपको voice assistant, in, ride, setting, race, street यह सारा कुछ feature देखने को मिलता है voice assistant में, show my location और यहाँ पे भी आपको listening का दिखाएगा देखें यहाँ पे location मेरा अभी यहाँ पे show हो गया उखडा का और जब आपको riding mode change करना होगा तो यहाँ पे भी आप touch करके इसको बोल सकते हैं तो आपकी जब यह scooter start रहेगी तब ही आपका riding mode change होगा और जब scooter बन तो यहाँ पे आपको change नहीं कर सकते हैं तो जब आपको Bluetooth इसका connect करने के लिए सबसे पहले जो इस bike को purchase करेंगे उनको इनका चेचिस number 8 करना पड़ेगा उसके बाद आप इस तरीके से Bluetooth connect कर सकते हैं phone के through तो काफी सारा आपको यह चीज़े देखने को मिल जाता है जो की 125 CC की segment में पहला यह इंडिया के scooter है जिसमें आपको voice command मिलता है navigation मिलता है साथ इसमें जो riding mode है वो देखने को मिलता है तो यह चीज़े यहाँ पे देखने को मिल रहा है back side में अगर आप चले तो seat देख सकते है seat भी काफी लंबा है comfortable cushioning भी अच्छा है और seat में यहाँ से यह थोड ट और लिखा हुआ देखने को मिल जाता है अगर आप देखे इसकी color को तो back side में आप देख सकते है recee लिखा हुए यहाँ पर ace lHow मिलता है यहाँ यह पे red उड वाइट में Spotify को मिलोगा यह एं125 है यहाँ फे यहाँ पर यहन देखने को मिल जाता है यहाँ पर आपको यह र एंटोर्क 125 यहां पे रेड और ग्रे का ग्राफिक्स और यहां पे रेस लिखावा देखने को मिल जाता है तो यह चीज़े है और यहां पे इसका राइडर का यहां पे पैर रख सकते हैं समान रख सकते हैं यह पिलियन के लिए हो जाता है फुट फेक से पिलियन जो राइडर उनके लिए और यहाँ पे कुछ silencer पे आपको यह लिखावा देखने को मिलता है यह आपका जो silencer है इसका उपर cover दिया गया है जो की metal का है जिससे जो heat है वो पैर में ना लगे पैर में ना जलाए और यह भी उसी के लिए है जो की metal का यह भी है तो यह आपका silencer के लिए हो ज आपको हेलोजीन बल्द देखने को मिलेगा और बेक साइड में आपको यहां पे LED टेल लेंप भी देखने को मिल जाता है साइड में आपको यह देखने को मिलता है यहाँ पर नमबर प्लेट प्लेट लगवा सकते हैं और यहाँ पर एक रिफलेक्टर देखने को मिल जाता है और यह बेक के लिए हो गया आपका मटगाड मटगाड का यह काम करता है और साथ ही यहाँ पर आप देखे तो यह भी एक मटगाड दिया हुआ है जो इंजन में यहाँ से कचड़ा को जाने से रोकता है और वहीं इसके बेक साइड में सेस्पेंसन देखें तो यहाँ पर इस 7000RPM तो यह स्कूटर के मामले हैं पावर इसमें आपको ज्यादा देखने को मिल रहा है और इस साइड में आपको रिफलेक्टर देखने को मिलता है यहाँ पर आप देखे तो यहाँ पर एक चावी का चावी है जब चावी को ओन करेंगा तो यहाँ से आप फ्यूल को भी कर सकते हैं यहां पर आप रख सकते हैं यहां से इसके की को लगा के आप इसको खूल सकते हैं सीट को खूल सकते हैं बेक साइट में देखे तो यहां पर आप कुछ भी यहां पर पेपर वगरा यहां पर रख सकते हैं रबड दिया हुआ है और बेक साइट में देखे तो जो इ की यहां से ऐसके आप इसको बंड करेंगे तो यह लाइट बंड हो जाता है यह इसका कवर हो जाता है इसमें पानी को जाने करके आप इसमें चार्ज लगा सकते हैं और यह यह चिस नंबर आपको देखने को मिलता है जो की जब आप Bluetooth connect करेंगे तब आप इसको डाल सकते हैं तो यह कुछ इस तरी के देखने को मिलता है तो जब आप हेलमेट के सायन इधर मोड़ेंगे तो यह seat आपका खुल जाता है जिससे आप यहाँ पे कुछ भी हेलमेट वगरा स्टोर यहाँ पर कर सकते हैं अब जब यहाँ पे देखरें पेट्रोल के सायन अगर इस साइट करेंगे तो आपका देखेंगे फ्यूल के लिए यह पेट्रोल टेंग खुल जाता है और इसमें आपको 5.4 लिटर का फ्यूल टेंग के देखने को मिलता है और माइलेज की बात करें तो माइलेज लगभग यह आपको पैंताली से पचपन का इस माइलेज दे देती है आरांसे वील में अगर आ यहां पर कुछ इस तरीके से इसका लुक निकल के आता है तो रियर साइड में आपको यह चीजे देखने को मिलता है और उस साइड में आपको यह चीजे देखने को नहीं मिलता है एक साइड में इसमें दिया गया है फ्रंट में आपको ऐसा कोई भी ग्राफिक्स देखने क तो नहीं मिलता है तो और अगर वहीं रियर ब्रेक की बात करें तो रियर में आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिलता है और यह आपको किक मिल जाता है इसमें यह किक मिल जाता है बेक साइड में भी आपको एलो विल देखने को मिलता है जो की रेड में देखने को मिल रहा है और इसमें भी आपको TBS Remora का टायर देखने को मिलता है और वहीं टायर साइजेज की देख सकते हैं यहां TBS लिखा हुआ है और टायर साइजेज की बात करें तो बेक में आपको 110 x 80 12 सेक्शन का टीबलेश टायर देखने को मिल जाता है और यह आपको स्टेंड्ड देखने को मिलता है ऐपको जो डबल इस्टेंड है और इस साइड में भी आपको पिलियन का फुटपेक्स देखने को मिल जाता है तो ग्राफिक्स वाइस इसमें काफी अच्छा एक कमाल को फिचर है और यहां पर आप आप आएं तो यहां पर एंट चुछ देखने को मिल जाता है तो दोस्तों जैसा कि है कि TBS, Anto, Grace XP पे मुझे जहां तक लगता है मैंने जहां तक याद था मैंने सारे चीज आप लोगों को बताने को सिस किया है हाला कि अगर कुछ छुट गया होगा तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं या फिर आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी DM कर सकते हैं इस्टाग्राम का लिंक आपको स्क्रीन पर फ्लो करता हुआ दिख जाएगा और वहीं अब इसके बात करें प्राइजिंग का तो देखे फिचर के वाइज फिचर इसमें इतना कुछ दिया गया है अगर प्राइजिंग जो ओल्ड मोडस देखे तो कुछ भी नहीं है उसके साथ से हलका फूल का थोड़ा से इसमें प्राइज को इंक्रेज किया गया है बट आपको फिचर काफी ज़्यादा देखने को मिलता है जो कि अभी तक आपको 125 सिसी के स्कूटर में देखने को नहीं मिलेगा तो लुक वाइस भी इसमें आपको ज़्यादा बेटर लुक मिल सब्सक्राइब करके उसका वीडियो आपको कुछ दिन में देखने को मिल जाएगा तो और भी कुछ डिटेल्स आपको जानना होगा तो मुझे आप कमेंट कर सकते हैं बाकी अगर आपको इस स्कूटर को लेने में कोई इंट्रेस्ट होगा तो आप लोग मुझे कमेंट कीजिए या फिर आपको डिस्किस्टन बोक्स में सोरूम का कॉंटेक्ट नंबर और ए कंटेंट के साथ तब तक के लिए राइड विट बाइक